Afternoon and Jai Narayan to all my dear student. आज हम लोग पढ़ेंगे cell wall and ribosome. Cell wall आपको स्ट्रक्चर्स बताया था कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के ऊपर जो लेयर्स होते हैं उसी को हम लोग आउटर लेयर जो प्रेजेंट होते हैं सेल में इन प्लांट सेल, उसी वॉल को हम लोग सेल वॉल कहते हैं, ठीक है, जो कि बना रहता है आपका सेलुलोज से। प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होता है वो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होता है, लेकिन जो सेल वॉल है वो आपका परमिएबल मेम्ब्रेन होता है। परमिएबल का मतलब कि ये हर एक सब्सटेंस को अंदर आना और बाहर जाने का आ, मतलब सारे सब्सटेंस आ भी सकते हैं और जा भी सकते हैं, तो इनकी ये प्रॉपर्टी होती है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Cell wall is living, non living. Cell wall जो होता है वो क्या होता है? नॉन लिविंग होता है, थिक होता है और फ्रीली परमिएबल होता है, covering made up of cellulose. और ये किस चीज़ का बना रहता है? सेलुलोज का बना रहता है। ये प्रेजेंट किस में होता है? It is present in eukaryotic plant cell. आपको यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक समझाया था। यूकैरियोटिक्स के एग्जाम्पल होते हैं प्लांट और एनिमल, और प्लांट और एनिमल में भी आपका ये सेल वॉल जो होता है वो प्रेजेंट होता है प्लांट सेल में, तो इसीलिए आप बोलेंगे it is present in eukaryotic plant cell and in prokaryotic cell. और ये बैक्टीरिया में भी प्रेजेंट होता है, तो ये आपके प्रोकैरियोटिक सेल में भी प्रेजेंट होते हैं। इसके बारे में हम लोग डिटेल पढ़ेंगे what do you fall ill में, कि कैसे जैसे हम लोग एंटीबायोटिक्स दवा खाते हैं तो कैसे बैक्टीरिया पे असर करता है, और फीवर के बाद जो है, फीवर होने पे दवा खाने के बावजूद भी जो है आ, हमारे फीवर नहीं उतरते हैं, तो हम लोगों को एंटीबायोटिक लेना पड़ता है। तो वो एंटीबायोटिक हम लोग क्यों लेते हैं इसके बारे में हम डिटेल पढ़ेंगे why do you fall ill में। क्लियर? यहाँ पे बस आपको जानना है कि सेल वॉल नॉन लिविंग होता है, ये थिक होते हैं और फ्रीली परमिएबल होता है, और ये बना होता है सेलुलोज का, और ये प्रेजेंट होता है यूकैरियोटिक प्लांट सेल में और प्रोकैरियोटिक सेल में, ठीक है। फंक्शंस क्या है इसका? It determine the shape and rigidity to plant cell. Plant जो होता है वो रिजिड होता है, ठीक है, तो वो due to cell wall, cell wall के कारण जो है ये रिजिड होता है, और ये क्या करता है, ये शेप प्रोवाइड भी करता है, ठीक है। It protect the plasma membrane. Inner membrane जो है सेल वॉल के जो नीचे आ, मतलब अंदर लेयर्स जो होते हैं उसको हम लोग प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं, तो वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन को भी क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। इट प्रिवेंट डेसिकेशन और ड्राइनेस इन सेल। सेल को ड्राई होने से या कह सकते हो कि कोई भी वुंड से बचाने के लिए भी ये काम करता है। It help in transport of various substance in and out of the cell. ये जो है हेल्पफुल होता है कि बहुत सारे सब्सटेंस इसके अंदर जा सके और आ सके, क्योंकि ये क्या है आपका परमिएबल मेम्ब्रेन है। कंफ्यूज नहीं हो गया होइएगा। परमिएबल में होता है आपका सब्सटेंस इन और आउट आसानी से हो सकते हैं, और सेमी परमिएबल में सिर्फ सेलेक्टेड चीज़ अंदर जा सकते हैं या बाहर आ सकते हैं।
Clear cell wall में? अब सेकंड जो टॉपिक पढ़ेंगे वो है आपका राइबोसोम। राइबोसोम जो होता है वो आपको छोटा सा होता है, डेंस होता है, और इसकी बॉडी जो शेप जो आप बनाएंगे वो स्फेरिकल बॉडी बनाएंगे, जो कि पाया जाता है आपको साइटो सेल के साइटोप्लाज्म में, ठीक है। और कहाँ पे हम लोगों ने पढ़ा था? इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में। अगर इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में राइबोसोम प्रेजेंट होता है तो हम लोग उसको क्या कहते हैं? रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। और रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का काम क्या है? It is helpful in synthesis of protein. वो प्रोटीन की सिंथेसिस करता है। क्यों करता है? Due to presence of ribosome. तो राइबोसोम का काम क्या है? हमारे बॉडी में प्रोटीन को बनाने का काम हो-, करता है। They are extremely small, dense and spherical body which occur freely in the matrix. Uh, या cytosol, another name of cytosol is called cytoplasm, or remain attached to the endoplasmic reticulum. Clear? These are made up of ribonucleic acid and protein. Ribosome जो है वो किस चीज़ का बना रहता है? तो ध्यान रखेंगे आरएनए और प्रोटीन। ये जो है आपको हेल्पफुल होता है आपको रेप्लिकेशन में भी। क्लियर? तो ये किस चीज़ का, राइबोसोम किसका बना रहता है? वो प्रोटीन का बना रहता है और ribonucleic acid. Full form of RNA is ribonucleic acid. Functions क्या है? तो हमने आपको बता दिया था कि इसका फंक्शन है प्रोटीन की सिंथेसिस करना। तो they play a major role in the synthesis of protein. तो ये आपके फंक्शंस हैं और आपके चैप्टर कंप्लीट हो गए हैं यूनिट टेस्ट वन के लिए। तो बेस्ट ऑफ लक, आप अच्छे से टेस्ट दीजिएगा। एनी क्वेरी, कोई भी क्वेरी होगा आप नेक्स्ट वीक में आप मुझसे सारे क्वेश्चंस आप रखेंगे, जिसमें डाउट हो वो आप पूछेंगे और कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। Okay, Jai Narayan to all of you.